दिपक बाबरिया जी, कमल नाथ जी, रतन सिंग ठाकुर जी, हरी सिंग वर्मा जी, सुरेश सेटी जी, वर्षा गायकवाद जी, जी, हमारे कैंडिडेट्स, सुरेंदर सिंग ठाकुर जी, आरके डुगने जी, शेलेंदर पतेल जी, और अरुन यादव जी, पार्टी के हमारे सब कार्य करता, NSUI, Youth Congress, महिला Congress, सेवा दल के हमारे सब लोग, भाई और बहनों, प्रेस के हमारे मित्रों, और जो दिवार पे, और चट पे, और पीछे जो लोग कड़ें, आप सब का यहाँ, बहुत-बहुत स्वागत, आपका भी यहाँ, बहुत-बहुत स्वागत, नमस्कार. यहाँ शिवराज चोहान जी, पंदरा साल से चीफ मिनिस्टर है, दिल्ली में मोदी जी, साड़े-चार साल से प्रधान मंत्री, और मध्यप्रदेश की हालत, और हिंदुस्तान की हालत, आप सब जानते हों. यह जो कंस्टिट्वेंसी है, यहाँ पे, एक तरफ, शिवराज चोहान जी, जो पंदरा साल से चीफ मिनिस्टर है, जिनके बाद स्टेट की मशीनरी है, इंटेलिजन्स है, पुलीस है, धन है, सब कुछ है, और दूसरी तरफ, अरुन यादव, एक युवा, जिसके पास, मध्यप्रदेश की जनता की आवाज है, एतिहासिक, एतिहासिक लडाई होगी, कुछ दिन पहले, दिल्ली में, अरुन आया, तुम्हेंने उनसे कहा, देखो, तुम्हें जाकर शिवराज चुहान जी से लड़ना है, जाके लड़ना है, मगर, मगर एक बात, एक बात याद करके, कॉंग्रेस के, तुम प्रत्याशी हो, तुम्हारे से इसके प्रत्याशी नहीं हो, और जिस व्यक्ति से, अरुन यादव लड़ रहा है, वो मध्य प्रदेश के पंदरा साल के चीफ मिनिस्टर रहे हैं, इसका मतलब, जरूर लड़ना है, जरूर हराना है, मगर प्यार से, आदर से लड़ के हराना है, यह कॉंग्रेस पार्टी का इतिहास है, क्योंकि एक मध्य प्रदेश का, यहाँ पे इस लड़ाई में, एक नया नेता त्यार हो रहा है, मैंने अरुन से पूछा, टेस्ट करा मैंने, मैंने पूछा क्या अरुन, हरा होगे या हार होगे, मैंने पूछा, एक सेकंड में, दो सेकंड नहीं लगे, एक सेकंड में अरुन ने कहा, मैं हरा कर वापिस आऊँगा, अब शिवराज चौहान जी में इतना एक्सपिरियंस, पंदरा साल का एक्सपिरियंस, और अरुन यादव, यूथ युवा, तो अरुन यादव में, इतनी कॉन्फिडन्स कहां से आई, अरुन यादव ने एक सेकंड में कैसे जवाप दिया, कि हाँ मैं हरा के आऊँगा, और इस मीटिंग से, देखिए इतना एक्सपिरियंस है, इस मीटिंग से पता लग रहा है, कि यहाँ पे अरुन यादव जीतने जा रहा है, आपकी तालियों से, आपकी जो उड़जा आए, उससे पता लग रहा है, मगर अरुन को, अरुन ने दो मिनट में, दो सेकंड में ये जवाब क्यों दिया, दो कारण है, पहला कारण, कि अरुन जनता से जुड़ा हुआ है, और जनता के दिल में जो है, वो अरुन समझता है, तो एक प्रकार से जब अरुन ने मुझे जवाब दिया, दो सेकंड में जवाब दिया, तो अरुन जवाब नहीं दे रहा था, मध्यप्रदेश की जनता जवाब दे रही थी, और दूसरी बात, पंद्रा साल जो शिवराज चुहान जी ने मध्यप्रदेश में मिस्रूल किया, दो तीन चीज़ें, दिल्ली में मोधी जी, वाइदे करते हैं, पंद्रा लाक रुपे हर बैंक अकाउन में डाल दूँगा, याद है आपको, याद है, मिल गया, मिल गया, दो करोड युवाओं को, हर साल, रोजगार दिल्वा दूँगा, किसानों को, सही दाम मिलेगा, उनका कर्जा माफ करूँगा, बोनस दे दूँगा, तो एक के बाद एक, एक के बाद एक जूट, और दूसरी तरफ, शिवराज चुहान जी, जिन्होंने बीस हजार घोशनाएं की हैं, मध्या प्रदेश का किसान, आतम हत्या गरता है, हाथ जोड़ता है, कुछ भी करे, ना मध्या प्रदेश की सरकार, ना नरेंद्र मोधी उनकी बात सुनते हैं, बाईयों और बेहनों, नरेंद्र मोधी जी ने स्वयम, तीन लाख पचास हजार करोड रुपए, पंद्रा लोगों का करजा माद किया है, मतलब, मंड्रेगा को चलाने में 35 हजार करोड रुपए लगते हैं, साल के, पंद्रा लोगों को उन्होंने 10 मंड्रेगा का पैसा पकड़ा दिया है, मैं स्वयम उनके आफिस गया, मोधी जी से मैंने कहा, मोधी जी आपने 15 लोगों का इतना करजा माद किया है, आप हिंदुस्तान के किसानों का भी करजा माद कर दो, आप क्यूं नहीं करते हो, मेरे सवाल के जवाब तक नहीं दिया, शिवराज चौहान जी, किसानों से, आदिवासियों से, गरीबों से, जमीन चीनते हैं, कॉंग्रेस पार्टी जमीन अधिकरन बिल लाई, आपकी जमीन की रक्षा करने के लिए, बिल में साफ लिखा था, किसान के बिना पूछे, उससे जमीन नहीं ली जा सकती, और अगर किसान अपनी जमीन देना चाहता है, तो मार्केट रेट से, चार गुना जादा पैसा, इस किसान की जेब में जाएगा, तब जमीन मिलेगी, और अगर, अगर जमीन पे उद्योग लगना है, अगर पाँच साल के अंदर जमीन में उद्योग नहीं लगा, तो जमीन वापिस किसान को मिल जाएगी, कानून में साफ लिखा, मोधी जी आए, शिवराज चोहान जी, रुपानी जी, योगी जी, रमन सिंग जी को कहते हैं, इस बिल को रद करो, इसको खतम करो, मध्य प्रदेश में किसान से बिना पूछे, हजारों एकर जमीन चीनी जाती है, आपको सही रेट नहीं मिलता, उद्योग पती उद्योग लगाए ना लगाए, कोई फरक नहीं पड़ता, आपकी जमीन से वो अपना लैंड बैंक बनाते हैं, मार्केट में आपको सही दाम नहीं मिलता किसान को, लंबे बाशन होते हैं, मगर आपको MSP नहीं मिलती, नहीं बढ़ाई जाती, तो पहला काम कंग्रेस पार्टी का, हमारा रिष्टा मध्य प्रदेश के किसानों के साथ है, और हमारा पहला काम, दस दिन के अंदर कंग्रेस पार्टी की सरकार बनने के बाद, ग्यारा दिन नहीं होंगे, आप गिंती कर लेना, मध्य प्रदेश के किसानों आप गिंती कर लेना, एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आट, नौ, दस, दस दिन के अंदर मध्य प्रदेश के किसानों का कर्जा माफ हो जाएगा, 70,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000 को मध्या प्रदेश के युवाओं के लिए ह adult día हम Córd, प्रो Всем्ड लगाएंगे हर डिस्रिक्ट में ब्लॉक में में जाल भिचा देंगे फूर्ट प्रोचस सिंग्ड का लिए किसी डिस्रिक्ट में अगा सुगाए जाता है तो उसी डिस्ट्रिक्ट में किसान के खेट के पास टमाटर केचप की फैक्टरी लगेगी अगर अलू हुगा जाता है तो खेट के बिलकुल पास चिप्स का कार खाना चिप्स बनाएगा कार खाना लगेगा अगर सोया बीन हुगा जाता है तो सोया बीन की फैक्टरी सोया बी चाहिए सबजी हो फल हो अना आज हो सही दान के लिए बेचेगा और उसी फैक्टरी में उसी किसान के बेटे को और बेटियों को रोजगार मिलेगा आज कल आप जाते हो रोजगार डूंड ने मध्य प्रदेश का युवा जाता है गुजराज जाता है करनाटक जाता है पंजाब हरियाना अलग अलग प्रदेशों में जाते हो और अगर आज आज आप पूछो कि बताओ किसी भी स्टेट में पूछो भाईया बताओ हिंदुस्तान को बोजन कौन सा प्रदेश देता है आपको जवाब मिलता है पंजाब और हरियाना देते हैं पाथ साल बाद आप रोजगाद ढूड़ने नहीं जाओगे में तलंगाना में असाम में आप सवाल पूछन हिंदुस्तान को कौन सा प्रदेश भोजन देता है है हुआ जो आपके पुराने इंडेस्ट्रेल के अ कि उनको हम रिवाइब करेंगे मोदी जी ने बैंक का पूरा पूरा पैसा निरव मोदी मेहुल चोगसी विजह मालिया अने लंबानी के हवाले कर दिया है अच्छा देखो मज़ेदार बात चुलोगे देखो पहले नारा हुआ करता था मोदी जी आते थे कहते थे अच्छे दिन जनता कहती थी आएंगे याद है अब देखो अब निया नारा चला है चोकीदार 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 जहां भी जाओ जैसे यह आपने चोकीदार शक बोला जवाब आता है चोरे अब मैं देख के चोकीदारों से माफी लेना चाहता हूँ यह आपकी गलती नहीं है आप सब चोर नहीं हो आप सब इमानदार हो आपको बदनाम एक ही वियक्ति ने किया है देश के प्रधान मंत्री ने हिंदुस्तान के सब चोकीदारों को बदनाम कर दिया है मगर हिंदुस्तान के सब चोकीदार इमानदार है आपने यह सवाल नहीं पूछा मोधी जी ने आप से कहा था चोकीदार बना दो आपने गलती की आपने यह नहीं पूछा किसका चोकीदार बनना चाहते हो आपने सोचा हमारा चोकीदार बनेगा बन गया जाके है निलंबानी का चोकीदार निरभ गोधी का चोकीदार मेहुल चौकसी का चोकीदार विजयाब मालिया का चोकीदार यूपिये की सरकार एर फोर्स आई यूपिये की सरकार के पास एरफोर्स ने कहा भईया 126 हवाई जहाज करीदने हिंदुस्तान की रक्षा करनी है UPS सरकार ने कहा देखिए दो-तीन शर्ते हैं आप जाके सबसे बहतर हवाई जहाज जूढ़िए 526 करोर रुपए कम से कम दाम पे हवाई जहाज जूढ़िए और हवाई जहाज बनेगा तो हिंदुस्तान में बनेगा हिंदुस्तान एरोनाटिकल सरकारी कमपनी है सतर साल से हवाई जहाज बना रही है वो बनाएगी एरफोर्स को लोगों ने का बिल्कुल सही बात बोली मन्जूर है फ्रांस का हवाई जहाज चुना 526 करोड रुपए एक हवाई जहाज के H.E.L. को कॉंट्रैक नरेंद्र मोदी जी प्रधान मंत्री बनते हैं सीधे फ्रांस जाते हैं डाइरेक्ट फ्लाइट लेते हैं पैरिस हवाई जहाज लैंड करता है डेलेगेशन में उनके साथ अनि लंबानी जी बैठते है फ्रांस का राश्ट्रपती कहता है कि हिंदुस्तान के प्रधान मंत्री ने मुझे साथ बता दिया हिंदुस्तान एरोनाटिकल लिमिट्ड कॉंट्रैक्ट नहीं मिलेगा 526 करोड रुपए का नहीं कह रहा है किर्थ फ्रांस का राश्ट्रपती कह रहा है कि प्रेस को का है कि उसी समय ऑए कि कंट्रइक्साई होते ही हिंदुस्तान का रक्षामंतर ख़ड़े ओकर कहता है भवह मैंने तो नहीं किया कि पजानदी हिआ कि जानता है कि फशे का तो उसने कहा दिए मैं नहीं किया मोधी जी नहीं किया बाई और बहनों नरेंद्र मोधी जी ने 30,000 करोर रुपए अनिल अम्बानी को राफाइल मामले में पैसा दिलवा दिया जहां जाते हैं देशबक्ती की बात करते हैं सर्जिकल स्ट्राइक की बात करते हैं मैं आपको एक बात बताओं सर्जिकल स्ट्राइक में हिंदुस्तान की सेना को एचेल का हेलिकॉप्टर ले गया था कारगिल में पाकिस्तान की सेना के उपर बम एचेल के हवाई जहाज ने बिगिराई थे अनिलंबानी ने पूरी जिंदगी हवाई जहाज नी बनाया 45,000 क्रोड रुपए का करजा है उस पे 10 दिन पहले उसने कंपनी खोली हवाई जहाज बनाने वाली और नरेंद्र मोदी जी ने सब कानून नियम तोड़के आनिलंबानी को दे दिया इसलिए देश कहता है चोकीदार ये है हमारी सरकार आएगी तो हमारा फोकस आपके शिक्षा पर आपके स्वास पर और मद्यप्रदेश के युवाओं को रोजगार देने पर होगा और हमारा चीफ मिनिस्टर 18 घंटे युवाओं को रोजगार देने में लगा देगा आज हालात क्या है मद्यप्रदेश का युवा अच्छी तरह समझता है कि अगर मद्यप्रदेश में एक्जैम पास करना है तो इमानदार होश्यार युवा पास नहीं कर सकता है एक्जैम पास करना है तो पैसा देकर चीटिंग करके ही मद्यप्रदेश में पास किया जा सकता है व्यापम घोटाला इटेंडरिंग स्कैम तीन हजार करोड लुपए आपके चोरी कर लिए मित्रों को रिष्टेदारों को कॉंट्राइट दे दिए पूरा प्रदेश रेट के माफिया को पकड़ा दिया मिट्डे मिल्स कैम किया और चाहे वो व्यापम हो चाहे दूसरे गोटाले शिवराज चोहान जी और उनके परिवार का नाम इन सब में आपको मिलेगा मज़े की बात को आपको बताता हूँ गलती से कुछ दिन पहले गलती से मैंने कुछ दिन पहले यहाँ पैनमा पेपर्स की बात कर दी मैंने बोला कि शिवराज चोहान जी का जो बेटा है वो पैनमा पेपर्स में लिप्त है गलती कर दी हो जाती है क्योंकि वो रवन सिंग जी की बात थी अब इतना पहरश्टाचार है मद्यप्रदेश राजस्तान चत्रीस गर्म में कभी कंफ्यूज हो गया मैंने जो चलिए उसका बेटा है नहीं उसका नहीं था इसका था तो मैंने गलती से यहां बोल दिया आपने देखा होगा एक मिनट में शिवराज चोहान जी ने कहा मैं राहूल गांदी पर डीफरमेशन का लॉसूट लगा दूँगा जेखा आपने डीफरमेशन का लगा दूँगा तो शिवराज चोहान जी आपसे एक सवाल मैं व्यापम की बात करता हूँ मैं इटेंडरिंग की बात करता हूँ मैं इलीगल माइनिंग की बात करता हूँ मैं मिटे मिल की बात करता हूँ जब मैं इनकी बात करता हूँ आप डीफरमेशन की बात क्यों नहीं करते हैं मतलब इनमें सचाई है और ये बात पूदर प्रदेश समझता है। यह हमारी माताय बहने आई है। यह बहुत अच्छी तरह समझती है। इनको मोदी जी ने नोट बंदी में लाइन के सामने घड़ा किया था। याद है ना आपको। कि देश के चौकीदार ने इन से कहा हम सबसे कहा कि काले धन के खिलाफ लड़ाई है लाइन में खड़े हो जाओ। अच्छा पहले काता भाय्या मैं जा रहा हूँ लंडन जाड़ू उठाओ शवाय करो। उसके बाद कहा, लाइन में खड़े हो जाओ, काले धन के खिलाब लड़ाई है, माताएं आप से सवाल पूछना चाहता हूं, लाइन में, बैंक के सामने, आपको कोई काले धन वाला दिखा था, वो विजे मालिया, निरभ मोदी, अनिल अमबानी, वो खड़े थे लाइन में, नहीं न, तो कैसे काले धन के खिलाब लड़ाई है, भाई, कि इमानदार लोगों को आप लाइन के सामने खड़ा कर रहे हो, और हिंदुस्तान के सारे के सारे चोर, बैंक के पीछे वाले दर्वाजे में, गुज़कर अपना काला धन सफेद कर रहे हैं, और प्रधान मंत्री देश के चोगिदार कहरें, यह काले धन के खिलाब लड़ाई, काले धन के खिलाब लड़ाई, लड़ाई काले धन को सफेद में बदलने की थी, और माताएं, जो पैसा आपने बचा के रखा था, वो आपसे चीन कर, आपसे चीन कर, नीरव मोदी, अनिल अमानी, विजय मालिया के जेब में इन्होंने डाला है, अगर तीन लाग पचास हजार करोर रुपया करजा माफ हुआ है, पंदरा लोगों का, माताएं और बहनों, आपके पैसे से हुआ है, ये देश की और मध्यप्रिदेश की सच्चाई है, ये आपने बिल्कुल सही बोला, शिवराज जी, मोदी जी, मध्यप्रदेश का किसान, मनसौर को नहीं भूलने वाला है, उसने निर्ने ले लिया है, कि कॉंगरेस पार्टी को जिताना है, और मध्यप्रदेश की युवाओं ने, छोटे दुकांदारों ने, माताओं बहनों निर्ने ले लिया है, जरूर शिवराज चोहाएं जी, पंदरा साल चीफ मिनिस्टर रहे हैं, और इसलिए, आप हमारा बाशन सुनिये, सब हमारे कॉंगरेस लोगों का बाशन सुनिये, हम कमीज से बात करते हैं हम शिवराज चोहायन जी की पुजिशन का चीफ मिनिस्टर की पुजिशन का आधर करते हैं और उन्होंने जो 15 साल सेवा की है गलत काम जरूर किया है गलत काम किया है मगर हम नफरत से गलत शब्दों से नहीं लड़ते हैं सही बात है ना अब आप देखिए प्रदान मंत्री को सुनिए उनके भाशन सुनिए और फरक देखिए तो आप मध्य प्रदेश की जनता और आप सब को मैं कहना चाहता हूं यहाँ पर योगा लड़ रहा है यह फ्यूचर है और फ्यूचर की लड़ाई हो रही है श्रिवराज चौहां जी मध्य प्रदेश का बीता हुआ समय है और यह मध्य प्रदेश का भविषे है तो आप इनको जिताईए और मध्य प्रदेश में कॉंगरेस पार्टी की सरकार लाईए युवाओं की, किसानों की, कमजोर लोगों की सरकार लाइए, छोटे दुकानदारों की सरकार लाइए आप सब का दिल से बहुत-बहुत धन्यवाद, नमस्कार, जैद बहुत-बहुत धन्यवाद आधणी राहूल जी और जोरदार जो राहूल जी ने हमें संभूदित किया है और अब तो ये तेय हो गया है, मामा तो, अरे राहूल जी ने खुझ बोल दिया कि पास्ट और फ्यूचर की लडाई है मैं चाहूंगा कि राहुल जी के लिए आज की सभा के आभार के लिए आरंगे सेटी जी के पर पदा रहें प्राइबर चाह रहेंमेगों फिर जी लिए लो जो मेंड़ेप arch offer प्रूभा रहें हम सभा के लिए जया की समय हैं